रोतास में अपरादियों के होसले साथवे आस्वान पर मुक्या पर फाइरिंग बियार में अपरादियों के होसले बुलंद है आलम यह है कि बेख़ॉफ अपरादी अपरादिक वारदातों को अंजाम देने से नहीं चूक रहे हैं ताजा मामला रोहतास जेले का है जहां हतियार से लैस बेखाफ अपराधियों ने दहाउर पंचयत के मुख्या पर जानलेवा हमला कर दिया बता दें कि इस जानलेवा हमले में मुख्या संग के उपाध्यक्च बाल बाल बच गए वहीं मुख्या के घर पर हमला करने पहुंचे बदमाशों के द्वारा देशी कत्या लहरानी का एक वीडियो भी सामने आया है गटना देहरी इलाके के न्यू एरिया मोहले की है हलाकी इस संबंद में मुख्या संतोस कुमार सिंग के द्वारा देहरी थाने में अग्यात बदमाशों के खिलाफ लिखित शिकायत दर्ज कराई गई है वहीं पुलिस पुरे मामले की जाच में जुट गई है गटना के संबंद में बताये जाता है कि राज़त के पूर्व महासची वा मुख्या संग के जिला उपधिक्ष संतोस कुमार सिंग के आवास पर न्यू एरिया वाड नमर 18 में आधी रात के बाद उनके घर पर आधा दर्जन सेदी के बदमाश पहुँचे और गाली गलोच करने लगे इसे बीच फारिंग भी की गई इस हमले में वो बाल बाल बच गए मुखिया ने बताया कि इस पूरे घटना के बाद पूरा परिवार वा खुद काफी दर्शत में है जिसकी बाबत उन्होंने रहतास एसपी आशीश भारती को पत्र लिकर न्याय की गुहार लगाई है वहीं जल्द से जल्द दोश्यों के गिरफतारी की मांग भी की है रहतास से आरथी भारत के लिए कैमरामैन आदितिराज के साथ रोहेत सिंग की रिपोर्ट पुलिस केस हुआ है पुलिस केस कीया है बड़ा बबंच रात में गय थे बारव बच के पुछने में पर वहाई तो भाग गया था अभी तब पुलिस वहां आरेश नहीं थी हम लोग दस्तक में पूरा पलिवार है क्या चाहते हैं आब बबब तो पैरेश्टिंग चाह रहा है नहाई मिले दमदान निर्मान का भरोसा लालिस्टी टीम्टी बार्स हर निर्मान के लिए उप्योग लालिस्टी टीम्टी बार्स रिष्टा मजबूती का